हेलो एंड welcome back दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में जिसका नाम है Anurag law Classes. इसमें हम पढ़ रहे हैं IPC और IPC में आज हम पढ़ेंगे criminal trespass, जो हमें बता रखा है सेक्शन नंबर 441 में। तो criminal trespass क्या होता है पहले ये पढ़ लेते हैं, और जो भी जितने भी तरीके के हमें ट्रेसपास बता रखे हैं वो सारे हम पढ़ेंगे। तो पहले हम पढ़ लेते हैं कि ट्रेसपास क्या होता है। तो जब आप किसी की प्रॉपर्टी के अंदर, जैसे मान लीजिए ये एक प्रॉपर्टी है, ये एक घर है, तो आप मान लीजिए किसी के घर के अंदर एंटर करेंगे, है ना, और किसी और की पोजेशन में वो, वो घर है, और आप इस, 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 इस तरीके से एंटर करेंगे, इस इंटेंशन के साथ एंटर करेंगे कि आप उस घर में घुस के कुछ ऑफेंस जैसे चोरी, कुछ, कुछ कमिट कर सकें, तो आप उसे ट्रेसपास माना जाएगा। ठीक है। और अगर क्या कहते हैं, मान लीजिए ये एक घर है, ठीक है, ये एक घर है, मैं आपको इस घर में बुलाता हूँ कि आइए आप मेरे घर आ जाइए, और आप क्या कहते हैं अब मेरे घर में आ गए हैं और अब आप मेरे घर से जाना ही नहीं चाहते हैं, तो ये भी ट्रेसपास में आता है। ठीक है। अब हमने criminal trespass पढ़ लिया, अब हम हर तरीके के ट्रेसपास जो हमें IPC में बता रखे हैं वो पढ़ते हैं। तो सेक्शन 442 में हमें house trespass के बारे में बता रखा है। तो house trespass में जब आप किसी बिल्डिंग के अंदर, जब आप किसी बिल्डिंग या प्लेस ऑफ वर्शिप के अंदर या कोई पूजा पाठ की प्लेस के अंदर एंटर करते हैं तो वो house trespass में आता है। इसकी पनिशमेंट हमें सेक्शन 448 में दे रखी है। criminal trespass की हमें, criminal trespass की हमें पनिशमेंट जो है वो हमें 447 में दे रखी है, और house trespass की हमें 448 में दे रखी है। अब हम पढ़ते हैं house, lurking house trespass. 443 lurking house trespass. तो इसमें क्या कहते हैं, जब आप house trespass करते हैं और आप कोई प्रिकॉशन लेते हैं उस ट्रेसपास को छुपाने का, तो ये होता है लर्किंग house trespass. 444 में आ जाते हैं lurking house trespass by night. तो जब आप ट्रेसपास करते हैं सनराइज़ और सनसेट के बीच में।
यानी कि दिन छुपने के बाद और दिन निकलने से पहले जब आप ट्रेसपास करते हैं, किसी की प्रॉपर्टी में अनलॉफुली जाते हैं या लॉफुली भी जाते हैं और वहाँ पे रहते हैं और वहाँ से फिर उसे छुपाने का काम करते हैं जो आपने ट्रेसपास करा, तो इसे लर्किंग house trespass कहते हैं। सेक्शन 445 में हाउस ब्रेकिंग दे रखा है। इसमें बता रखा है कि जब आप जो हाउस की एंट्रेंस होती है या फिर जो पैसेज होता है उसे, उसे क्या कहते हैं, खोल देते हैं तो फोर्स लगा के, या तो क्रिमिनल फोर्स लगाते हैं या फिर थ्रेटनिंग करते हैं या फिर असॉल्ट करते हैं, तो वो हाउस ब्रेकिंग में आ जाता है। या तो आप खुद करते हैं या फिर किसी और से करवाते हैं तो भी वो हाउस ब्रेकिंग आएगा। हाउस ब्रेकिंग बाय नाइट हमें 446 में दे रखी है कि जब आप किसी का घर तोड़ के उसके अंदर घुस जाते हैं तो वो हाउस ब्रेकिंग बाय नाइट आता है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.